हेलो गाइज उत्तर प्रदेश पंडित दिन दयाल उपाध्याय पस्चिकिसक विज्ञान विश्विद्याल है जो की मधुरा में है ये हर साल अपने फार्म रिलेस करती है फार्म की डेट कल ही इंड हो चुकी है रात्र एक जारा वज के उनसर्ट मेंट पे तो फार्म की डेट इस्टेंड होई थी साथ दिन के लिए जो की इंड हो गई है इसके करेक्शन विंडो कब ओपन होगी और भी कुछ इंफार्मेशन है इस वीडियो हम जान लेते हैं टेपर का पैटनर और गयरा कैसे राता है इसके बारे में थोड़ा सा फोकस कर देते हैं क को आप जॉइन कर सकते हैंикомend बाक्स में comment कर सकते हैं रोलस और रेगुलियोसन्स फार एडमीसन और अड़ अडमीसन प्रॉसिर्ज यहां पे जो वेटनरी के लिए लिए total seats की संख्या सा हो है, biotechnology के लिए total seats की संख्या 40 है, अगला category में अलग-लग reservation है, payment seat यहाँ पे 22-25% है, open seats यहाँ पे 45% है, NRI की वो 5% seat है, जो की sponsored seat है, movement category के लिए 10% seat है, university ward category के लिए 2.5% seat है, total seats का distribution रहा, अगर आपके pre-exam तो 25 को है, आपको ही पता होगा, pre-exam 25 तारीक को है, बागी अगर आपके mens में, mens में आपकी rank 100 आती है, 100 के below आती है, तभी आपका हो पाएगा, लगभग आपकी rank जो है, admission लेने के लिए 70-80 के आसपास होनी चाहिए, जी यहाँ आप सही सुन रहे हैं, आपकी total rank UP की जो होनी चाहिए, वो लगभग 70-80 के पास होगा, तभी admission आपको मिल पाए, क्योंकि आपको भी पता है, एक-एक rank पे काफी ज़्यादा students होते हैं, बाकी यहाँ पे प्री में subject आते हैं, physics chemistry bio आएगा, physics chemistry bio आएगा, लेकिन जो इसका slavers होता हो, थोड़ा सा हटके है, NEET के slavers से, यहाँ पे questions थोड़ा out range आप में भी पूछे जाते हैं, मतलब bio में थोड़ा सा बाहर का पूछा जाता है, लेकिन अगर आप ठीक से पढ़े हुए हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन physics chemistry में, data 2019 का बता रहे हैं, अलाग कि अभी जिस student से बात हुई, वहाँ पे वो veterinary कर रहे हैं, 2000 उनका 20 वैच है, तो वो बता रहे हैं कि लगभग इतना जाता है, इतना कटाफ जाता है, अगर आपका 70-80 अगर रहता है, total rank UP का, बाकि और veterinary के लिए आप जो है, यहाँ पे जो reservation policy अपलाई हो रहे है, OBC के लिए 27%, general के लिए 50% और EWS के लिए 10% sit reserve है, HT के लिए sit 2% reserve है, SC के लिए 21% sit total reserve है, यह सिर्फ है, S पर UP government के रूल के अंसार, मतलब UP के candidate ही इसमें admission ले सकते हैं, फिर यहाँ पे freedom fighter के लिए one sit है, इसके बाद X army quota के लिए 1 sit है, handicap के लिए 1 sit reserve है, इसकी correction window नहीं खुलती है, आपको हमने कई वीडियों बताया है, कि जो states के farm होते हैं, Mike Swarm farm, states के लगवग 95% farm होते हैं, जिनमें correction window नहीं खुलती है, central के farm नहीं, यह state के farm है, correction window इसमें दुबारा नहीं कुलती है, correction window दुबारा नहीं कुलेगी, 25 तारीको paper है, paper आराम से आप दे सकते हैं, अगर ज़्यादा गलती नहीं हो, आपके नाम सही हो, आपके father name सही हो, और आधार card में जो data है, ओ data आपके मैस कर रहा हो, लेकिन अगर आपके नाम सही है, photo सही है, और इसके बाद आधार number सही है, father name सही है, बस इतना ही data वहाँ पे मैस किया जाता है, बाकी और ज़्यादा data नहीं मैस किया जाता है, तो इतने अगर आपके farm में correction नहीं है, तो आप आराम से exam दे सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, बाकी counselling के time सारी चीज़ें वह सुधाल ली जाती है, तो information रहीं मिलते हैं, next video on update के साथ, जय हैं,